स्वागत है स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्वेश्चन है कि body is projected vertically upwards from the surface of earth with a velocity equal to half the escape velocity. तो पहले अर्थ ड्रॉ कर लो, ठीक है, ये अर्थ हो गया। अब इस अर्थ से हमको एक पार्टिकल को ऊपर फेंकना है। मान लो अर्थ का radius है R है और इससे कुछ एच ऊपर तक हम उसको फेंक पा रहे हैं, तो एच ऊपर तक ये चला गया आर, और कहाँ से फेंके तो यहाँ इसको हम लोग फेंक रहे हैं, यहाँ सरफेस ऑफ अर्थ से फेंक रहे। कितने वेलोसिटी से फेंक रहे तो V E by two. V E का मतलब हो गया एस्केप वेलोसिटी। देखो इसको एस्केप वेलोसिटी वो वेलोसिटी होता है जिससे फेंकने पर पार्टिकल जो है अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला जाए और वापस अर्थ पे नहीं आ पाए। लेकिन हम यहाँ एस्केप वेलोसिटी तो से तो फेंक नहीं रहे, हम उसके हाफ वेलोसिटी से फेंक रहे, मतलब जितना भी एस्केप वेलोसिटी होगा उसका हाफ वैल्यू से प्रोजेक्ट कर रहे हैं। अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से तो बाहर ये जा नहीं पाएगा, मतलब वापस इसको नीचे गिरना है। तो वही पूछ रहा है कि कितना मैक्सिमम हाइट तक ये जा सकता है। तो जब तुम इसको फेंक रहे होगे तो वी ई बाई टू इसको वेलोसिटी तुम दे दिए, जब ये मैक्सिमम हाइट पे चला गया तो इसका वेलोसिटी तो जीरो हो जाएगा ना, क्योंकि अब ये इसके ऊपर तो नहीं जा सकता, अब नीचे गिरने लगेगा, ठीक है। तो वही हमसे पूछा एच का वैल्यू कितना होगा, ये हमको यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो हम यहाँ लगाने वाले हैं कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है। इसमें ध्यान से देखना कि जो टोटल एनर्जी होगा वो ए पर, पॉइंट ए पर जितना होगा उतना ही पॉइंट बी पे होगा। हम लॉस इन एनर्जी यहाँ कंसिडर नहीं कर रहे, नेग्लेक्ट कर रहे frictional forces by the air resistance, ये सब हटा करके देख रहे हैं हम। तो ए पर जितना भी टोटल एनर्जी होगा उतना ही टोटल एनर्जी बी पे भी होगा। ए पे कौन कौन सा एनर्जी है, तो देखो काइनेटिक एनर्जी है ए पे, साथ में पोटेंशियल एनर्जी है ए पे, साथ में पोटेंशियल एनर्जी है ए पे। इसके अलावा काइनेटिक एनर्जी बी पे मान लो और पोटेंशियल एनर्जी मान लो बी पे। तो देखो ए पर जो भी काइनेटिक एनर्जी है वो है हाफ इंटू मास मान लो एम है, तो half into M V square, V का velocity V E by two, तो half M V square plus, अब ये सरफेस ऑफ अर्थ पे है तो इसका पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा minus of G M M by R, यहाँ capital M mass of earth है, equal to kinetic energy at B क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि अब उसके ऊपर वो जा नहीं सकता, that means कि उस पॉइंट पे जाने के बाद उसका वेलोसिटी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और पोटेंशियल एनर्जी एट बी अगर हम लिखते हैं तो वो हाइट कितना है, आर प्लस एच, तो ये हो जाएगा minus G M M R plus H. इतना हो गया, सारा लिख दिया। चलो अब इसको सॉल्व करना है बस, और यहाँ से एच आ जाएगा। तो इसको हम देखो एम तो हर जगह से कट जाएगा यहाँ पे, ठीक है, एम कट जाएगा हर जगह। वी ई जो होता है ना, वी ई का वैल्यू होता है root under two G M by R. अगर सरफेस ऑफ अर्थ से प्रोजेक्ट करेंगे तो root under two G M by R होता है, ठीक है। तो इसको टू का स्क्वायर फोर और यहाँ टू पहले से है तो एट लिख दो, और वी ई का स्क्वायर हो जाएगा two G M by R, ये लिख दिया हमने।
वी का स्क्वायर हो गया two G M by R और ये टू टू या फोर और फोर इंटू टू एट और ये minus G M by R और equal to minus G M by R plus H इतना कर दिया। अब देखो कटेगा कुछ कुछ टर्म्स, यहाँ से जी एम कट जाएगा, जी एम कट जाएगा, जी एम कट जाएगा, ठीक है, ये कट जाएगा और इसके अलावा तो कुछ दिख नहीं रहा मेरे को अभी फ़िलहाल के लिए। तो ये आ जाएगा, ये टू से फोर तो आ, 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 हाँ वन बाई फोर आर हो जाएगा ये और माइनस वन बाई आर हो जाएगा ये और ये minus one by R plus H हो जाएगा, ठीक। अब एल एच एस को एल सी एम ले लो तो फोर आर यहाँ एल सी एम आएगा, यहाँ वन होगा, यहाँ फोर होगा और यहाँ हो जाएगा minus one by R plus H. अब इसके बाद इसको माइनस थ्री इधर से और उधर minus three by four R और इधर हो जाएगा minus one by R plus H, minus cut जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो three R plus three H is equal to four R. फिर यहाँ से फोर आर को थ्री आर उधर भेज के माइनस कर दो तो थ्री एच इक्वल्स टू आ जाएगा आर, तो यहाँ से finally H equal to R upon three और बी नंबर इसका जो है ना सही आंसर हो जाएगा। तो ये तरीका बताए डिटेल मेथड है, तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। आ, एक फार्मूला और होता है जो हम पिछले क्वेश्चन में आपको समझाए थे, उसके हिसाब से भी बन जाएगा। जैसे जो भी चेंज इन काइनेटिक एनर्जी है half M V E square, half M V square को अगर आप चाहो तो M G H by one plus H by R, इससे भी इक्वेट करके तुम बना सकते हो, सेम ही रिजल्ट मेरे हिसाब से आना चाहिए। तो आई होप आप ये क्वेश्चन समझ पाए होंगे। Thank you so much for watching.